क्यों डर पैदा कर रहे हैं मुसलमानों के Population के बारे में? आप झूठ पे झूठ बोलते हैं, गवर्नमेंट का डेटा है। मैं बिल्कुल समर्थन नहीं करूंगा क्योंकि ये भारत के हित में नहीं होगा।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ स्मिता उपाध्याय। TNP NEWS के स्पेशल प्रोग्राम Political Roast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस खास प्रोग्राम में हम बात करेंगे Asaduddin Owaisi के बारे में, जिन्होंने हाल ही में अपने एक बयान में कहा है कि वह ऐसे किसी कानून का समर्थन नहीं करेंगे जिसमें दो बच्चे पैदा करने की सीमा तय कर दी जाए,
Population Population के बारे में बार बार आप बात करके एक समुदाय के खिलाफ नफरत आप पैदा करते हैं। खुद ब खुद भारत का population T F R rate decline हो रहा है। मैं बिल्कुल समर्थन नहीं करूंगा क्योंकि ये भारत के हित में नहीं होगा।
क्योंकि इससे देश को कोई फायदा नहीं होगा। तो Owaisi साहब, जरा भारत की जनता को विस्तार से समझाइए कि फिर देश को किस चीज से फायदा होगा। क्या ऐसा कानून बनना चाहिए जिसमें जनसंख्या में इजाफे की बात कही जाए, जिससे आप जैसे बुद्धिजीवी राजनेता अपनी राजनीति चमका सके? हर रोज सड़कों पर बेरोजगारी और महंगाई जैसे मुद्दों पर आप छाती पीट सके।
जो डेमोग्राफिक डिविडेंड भारत में है, हमारे भारत की पचास फीसद आबादी पच्चीस साल के कम उम्र के युवाओं की है, कुछ तो करो उनके लिए। बेरोजगारी इस मुल्क का सबसे बड़ा बर्निंग मसला है।
आप क्यों करेंगे किसी ऐसे कानून का समर्थन जिसमें सीमित परिवार की बात की जाए और ज्यादा से ज्यादा लोग अपने बच्चों को शिक्षित कर उन्हें एक अच्छा और जागरूक नागरिक बना सकें? क्योंकि अगर लोग जागरूक और शिक्षित होने लगे तो आप जैसे लोगों की रैलियों में देश विरोधी नारे कौन लगाएगा? कौन आपके नफरत भरे भाषणों पर तालियां बजाएगा? आप कैसे जाहिलों और अनपढ़ों की फौज तैयार कर पाएंगे? Owaisi साहब, वो आप ही है ना जिसने यूपी पुलिस को धमकी देते हुए कहा था कि मुसलमान वक्त खराब होने के चलते खामोश जरूर है, लेकिन याद रखना हम तुम्हारे जुल्म को भूलने वाले नहीं हैं,
मैं तो उन पुलिस के लोगों से कहना चाह रहा हूं, याद रखो मेरी इस बात को, हमेशा योगी मुख्यमंत्री नहीं रहेगा, हमेशा मोदी प्रधानमंत्री नहीं रहेगा, मगर याद रखो हम तुम्हारे जुल्म को भूलने वाले नहीं हैं।
हम अपनी ताकत के जरिए तुमको नेस्तनाबूद करेंगे और जब योगी मोदी मठ में चले जाएंगे तो तुम्हें बचाने कौन आएगा?
हम याद रखेंगे, हालात बदलेंगे, जब कौन बचाने आएगा तुमको? जब योगी अपने मठ में चले जाएंगे, मोदी पहाड़ों में चले जाएंगे, हो सकता है या कहीं पर जाकर रहेंगे। जब कौन आएगा हम नहीं भूलेंगे, याद रखो।
और फिर आप ही कहते हैं कि किसी एक धर्म की आबादी बढ़ने से अराजकता नहीं बढ़ती। कश्मीर याद है आपको या भूल गए? किस तरह से कश्मीरी पंडितों का नरसंहार कर उन्हें पलायन के लिए मजबूर किया गया था। वो छोड़ दीजिए, यूपी के कैराना को ही देख लीजिए। खैर, आप जैसे राजनेताओं को तो सिर्फ कुछ न कुछ उटपटांग बोलकर सुर्खियों में बने रहने से मतलब है।
जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है, बड़े बड़े लोग उड़ जाते हैं। मौत आएगी इंशाअल्लाह ताला, मुझे भी आएगी।
आपको क्या फर्क पड़ेगा अगर जनसंख्या बढ़ने से समाज की तरक्की धीमी होती है और नक्सलवाद जैसी समस्याएं बढ़ती हैं, अमीरी गरीबी में फासला बढ़ता है,
और वोट हासिल करने के बाद मुसलमानों को चपरासी से बदतरीन उनसे सलूक करो।
सामाजिक असमानताएं पनपती हैं। Owaisi साहब, आप क्यों जनता को बताएंगे कि जनसंख्या कम होने से विकास का लाभ सबको बराबरी से मिल सकेगा, कहीं चोरी नहीं होगी, कोई बंदूक नहीं उठाएगा? लेकिन आपको तो बस अपना उल्लू सीधा करना है।
मैं बिल्कुल समर्थन नहीं करूंगा क्योंकि ये भारत के हित में नहीं होगा।
इसीलिए आप अपने राजनीतिक कद को बढ़ाने के लिए किसी भी स्तर तक जाने के लिए कमर कस कर बैठे हैं।